Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम वही November के पेपर को डिस्कस करने वाले हैं जहां पर हम 30 क्वेश्चंस को कवर कर चुके थे। उसके आगे के क्वेश्चंस को आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर अगर हम सबसे पहले थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर बोला गया है arrange the GC detector according to their increasing sensitivity. तो यहाँ पर जो गैस क्रोमेटोग्राफी में यूज़ करे जाने वाले डिटेक्टर्स होते हैं उनको यहाँ पर आपको अरेंज करना है, उनकी जो सेंसिटिविटी इंक्रीज होती हुई होती है उस अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपके सामने चार, अ, ये ऑप्शंस हैं और इनको आपको अरेंज करना है। पहला है इलेक्ट्रॉन कैप्चर, सेकेंड है फ्लेम आयोनाइजेशन, थर्ड है नाइट्रोजन फॉस्फोरस एंड फोर्थ है आपका थर्मल कंडक्टिविटी डिटेक्टर। अब यहाँ पर अगर हम इनके ऑप्शंस की बात करें तो ये जो ऑप्शन है ये किस तरह से दिए गए हैं ये मुझे समझ में नहीं आया क्लियरली, तो मैं डायरेक्टली आपको इसका आंसर बता देती हूँ। तो ये जो आपका इनका सीक्वेंस होता है तो ये कुछ इस तरह से होता है, यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है। सबसे पहले आएगा आपका थर्मल कंडक्टिविटी वाला, उसके बाद में flame ionization, then nitrogen phosphorus and last में आपका इलेक्ट्रॉन कैप्चर वाला। तो ये इनका इस तरह से सीक्वेंस होता है according to their increasing sensitivity. सबसे ज़्यादा जो, अ, सेंसिटिव होता है वो होता है आपका थर्मल कंडक्टिविटी वाला, then flame ionization, then nitrogen phosphorus and then last में आपका आ जाता है इलेक्ट्रॉन कैप्चर। अब यहाँ पर ये जो डिटेक्टर्स होते हैं ये क्या होते हैं इसके बारे में थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर की, जिसको शॉर्ट में हम एफ I D कहते हैं, तो ये जो होता है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है टुवर्ड्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स। जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर जो रहता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। लेकिन अगर हम बात करें कुछ स्मॉल मॉलिक्यूल्स की, जैसे कि आपका एन टू नाइट्रोजन, नाइट्रोजन हो गया, एन टू हो गया, एन ओ एक्स हो गया, एच टू एस हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर है, तो इसके रिस्पेक्ट में जो आपका फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर होता है ये आपका इनसेंसिटिव होता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। उसके अलावा the more carbon atoms in the molecule the more fragments are formed and more sensitive the detector. तो कोई भी मॉलिक्यूल में जितने ज़्यादा कार्बन एटम्स होंगे उतने ज़्यादा उसके फ्रेगमेंट्स हो पाएंगे, यानी कि वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल जो है वो बहुत छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड हो पाएगा, और जितना ज़्यादा वो डिवाइड हो पाएगा उतना ही ज़्यादा सेंसिटिविटी के साथ में जो फ्लेम आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन डिटेक्टर होता है वो उसको आराम से डिटेक्ट कर पाएगा। तो इसीलिए जो भी आपके लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके लिए फ्लेम आयोनाइजेशन डिटेक्टर जो रहता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है in comparison to small molecules.
अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो ये जो आपका थर्मल कंडक्टिविटी वाला होता है, ये आपका अगर इसको हम एफ I D यानी कि फ्लेम आयोनाइजेशन से कंपेयर करें तो उसके कंपैरिजन में ये लेस सेंसिटिव होता है। उसके अलावा ये जो है ज़्यादा आपका प्रेफरेबल रहता है, ज़्यादा यूज़फुल रहता है फॉर प्रिपरेटिव एप्लीकेशंस, क्योंकि जो सैंपल होता है यहाँ पर डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है कि जो थर्मल कंडक्टिविटी वाला होता है इसमें आपका जो भी सैंपल रहता है वो डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा। उसके अलावा जो डिटेक्शन होता है थर्मल कंडक्टिविटी में, ये आपका बेस होता है comparison of two gas streams, जो अलग अलग गैसेस होती हैं उनमें कंपैरिजन करा जाता है। यहाँ पर एक जो गैस, एक जो रहता है वो कैरियर गैस होती है और जो अदर गैस रहती है, कैरियर और कंपाउंड दो चीज़ें रहती हैं साथ में। नेचुरली जो कैरियर गैस होती है उसमें वो बेसिकली हाई थर्मल कंडक्टिविटी की होती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम हीलियम या फिर हाइड्रोजन को यूज़ करते हैं ताकि जो टेम्परेचर डिफरेंस है उसको हम मैक्स टू मैक्स कर पाएँ दो फिलामेंट्स के बीच में। तो ये हो गया आपका थर्मल कंडक्टिविटी। अब नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्टर। तो इलेक्ट्रॉन कैप्चर में क्या होता है, it consist of a cavity that contains two electrodes and a radiation source that emits radiation. तो इसमें क्या होता है कि एक आपका इसमें दो तरह के इलेक्ट्रोड्स हम यूज़ करते हैं और एक रेडिएशन सोर्स का हम यूज़ करते हैं जो कि रेडिएशन को एमिट करने के लिए यूज़ करा जाता है। यहाँ पर जो कोलिजन कराया जाता है वो इलेक्ट्रॉन्स और कैरियर गैस के बीच में कराया जाता है। कैरियर गैस यहाँ पर क्या होती है, मीथेन गैस होती है। मीथेन प्लस यहाँ पर इसके साथ में कोई भी इनर्ट गैस को भी हम यूज़ करते हैं, दो का कॉम्बिनेशन यूज़ कर लेते हैं as a carrier gas in electron capture. तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्टर में एज अ कैरियर गैस हम क्या यूज़ करते हैं, कैरियर गैस के तौर पर हम मीथेन गैस प्लस कोई भी इनर्ट गैस को हम यूज़ करते हैं। और इससे होता क्या है, एक plasma containing electrons and positive ions का बेसिकली प्रोड्यूस होते हैं ये दोनों। And if a compound is present that contains electronegative atoms, कोई ऐसा कंपाउंड है जिसमें कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स प्रेजेंट हैं तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कैप्चर करे जाएंगे to form negative ions. Negative ions को बनाने के लिए उनके इलेक्ट्रॉन्स जो रहते हैं वो कैप्चर करे जाते हैं। और जो रेट ऑफ इलेक्ट्रॉन कलेक्शन होता है, इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करने का जो रेट होता है वो इस कंडीशन में कम हो जाता है। जो डिटेक्टर्स होते हैं वो आपके एक्सट्रीमली सेंसिटिव होते हैं कंपाउंड के लिए with atoms of high electron affinity. तो जो आपका इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्टर होता है ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव होता है उन कंपाउंड्स के लिए जिन एटम्स की जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। बट इसमें कुछ रिलेटिवली लीन, स्मॉल लीनियर रेंज भी रहती है जो कि आपकी 102 टू 103 रहती है। और ये जो डिटेक्टर होते हैं इस फ्रीक्वेंटली इसका यूज़ करा जाता है जितने भी क्लोरिनेटेड कंपाउंड्स होते हैं उनकी एनालिसिस के पर्पज़ से। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो भी क्लोरिनेटेड कंपाउंड्स होते हैं उनके डिटेक्शन के लिए हम कौन से तरह का डिटेक्टर यूज़ करते हैं इन गैस क्रोमेटोग्राफी, तो वो हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉन कैप्चर डिटेक्टर।
अब यहाँ पर एक चीज़ और समझने की है, जो क्लोरिनेटेड कंपाउंड्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो क्लोरिनेटेड कंपाउंड्स के अंदर आता है आपका पेस्टिसाइड्स, जिसमें आपके हर्बिसाइड्स एंड इंसेक्टिसाइड्स दोनों रहते हैं। नेक्स्ट है पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल्स। तो ये भी आपके क्वेश्चन बन सकता है कि which among the following is और is not the chlorinated compound. Option होंगे आपके पास और वहाँ से आपको पूछा जाएगा, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। एंड ये हो गया आपका इतना डिटेक्टर के बारे में। अभी आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है ऑर्थोडाइमिथाइली ऑर्थोडाइमिथाइलेशन ऑफ कोडीन। तो ऑर्थोडाइमिथाइलेशन ऑफ कोडीन हमें क्या देता है, ये हमको देता है मॉर्फिन। अभी अगला क्वेश्चन है which article of constitution of India ने डिक्लेयर किया है कि जो आपका, अ, सुप्रीम कोर्ट है shall be binding on all courts within territory of India. तो ये जो आपका, अ, कॉन्स्टिट्यूशन है, आर्टिकल है बेसिकली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ये आपका आर्टिकल 141 में डिफाइन करा गया है। अब यहाँ पर बाकी के भी जो आपके ऑप्शंस हैं ये भी उतना रेलिवेंट मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि यूजुअली जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पर बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं वो बहुत ही रेयर आते हैं। बट क्योंकि इसमें पूछा गया है इसीलिए जो बाकी के आपके आर्टिकल्स हैं वो क्या होते हैं, किसमें क्या-क्या रहता है, क्या-क्या डिफाइन करा गया है, वो यहाँ पर मैंने पूरा दे दिया है। एग्जैक्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से ही मैंने सब कुछ उठाया हुआ है, तो इसको आप लोग एक बार रीड कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बाकी रफली मैं बता देती हूँ। One forty one, uh, one forty one तो हमने देख लिया। 140 में क्या है, जो एंसिलियरी पावर्स होती हैं सुप्रीम कोर्ट की, उसके बारे में बताया है। 139 में conferment on the Supreme Court of powers to issue certain writs parliament may be law confer on the Supreme Court power. 138 में क्या है, जो भी ज्यूरिसडिक्शन होता है सुप्रीम कोर्ट का, उसके एनलार्जमेंट के बारे में बताया गया है। तो रफली अगर आप इतना भी याद रखेंगे तो भी आपको एग्जाम में हिट कर जाएगा कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अभी आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, और ये बेसिकली यहाँ पर पूछा गया है, uh, which of the following are the formats of output images when created using F T K imager. जब एफ टी के इमेजर का यूज़ करते हुए हम इमेजेस को, अ, बना रहे होते हैं, उनको बेसिकली इन्हांस कर रहे होते हैं, तो उसके लिए जो हम फॉर्मेट यूज़ करते हैं एज अ आउटपुट इमेजेस, तो वो कौन-कौन सा फॉर्मेट होता है वो आपको यहाँ से चूज़ करना है। तो इसमें जो डी डी है, स्मार्ट है और ए डबल एफ है, यानी कि ए सी एंड डी, ये तीनों ही तरह के फॉर्मेट्स आपके एफ टी के इमेजर में as a output images use करे जाते हैं। जो एक्स एफ है ये आपका यूज़ नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। अब ये जो इसमें जो एफ टी के इमेजर है इसमें और कौन-कौन से फॉर्मेट्स होते हैं उसको भी यहाँ पर देख लेते हैं। तो पहला है यहाँ पर आपका रॉ, जो रॉ रहता है उसी को हम शॉर्ट में डी डी कहते हैं, और ये आपका बिट बाय बिट कॉपी होता है ओरिजिनल एविडेंस का, which is created without any addition and deletion. इसमें कोई भी एडिशन या डिलीशन नहीं किया जाता है और इसमें कोई भी तरह का मेटा डेटा भी कंटेन नहीं होता है। नेक्स्ट है स्मार्ट। स्मार्ट जो है एक तरह का it is an image format that was used for Linux. Linux के लिए हम यूज़ करते हैं और which is not properly used any more. Usually इसका जो यूज़ रहता है वो लाइनेक्स के पर्पस, लाइनेक्स में ही हम करते हैं, बाकी इसका इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है।
अगला है E zero one. E zero one का फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो ये है EnCase evidence file. EnCase basically इसको फुल फॉर्म के नाम पे बोला जाता है एंड इसका जो यूज़ है कॉमनली इमेजिंग के लिए जो फॉर्मेट के तौर पर इसको हम यूज़ करते हैं। अगला है A F F. A F F का फुल फॉर्म होता है एडवांस्ड फोरेंसिक फॉर्मेट, जो कि एक तरह का ओपन सोर्स फॉर्मेट टाइप है। तो एफ टी के इमेजर में बेसिकली चार तरह के फॉर्मेट्स हम यूज़ करते हैं, रॉ जिसको हम डी डी भी बोलते हैं, smart, E zero one and A double F. तो ये आपके सारे फॉर्मेट्स हो गए। अभी आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ। यहाँ पर पूछा गया है as per A S T M E sixteen eighteen eleven guidelines number of classes of ignitable liquids identified by G C mass, G C mass spectrometry. तो बेसिकली इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं आपके पेपर में एक दो आते हैं। अब ये जो ए एस टी एम गाइडलाइंस रहती हैं इनको उतना याद करना पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए आप लोग एक काम कर सकते हैं, जो प्रीवियस ईयर पेपर्स पर जितने भी ए एस टी एम गाइडलाइंस पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो आप इसको याद कर सकते हैं। बाकी अगर आप चाहें इसको याद करना तो आपकी चॉइस है। बाकी इस तरह के एक दो क्वेश्चंस को अगर आप एग्जाम में स्किप भी कर देंगे तो कोई नुकसान नहीं होने वाला है। और अगर आप ये सोच के चलें कि आप सारे ए एस टी एम गाइडलाइंस के जितने भी रहते हैं वो आप याद कर लोगे, ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है, बट फिर भी आपकी चॉइस है। बाकी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि एट। अगला क्वेश्चन है larger value of frustule in diatom is better known as. तो जो डायटम रहता है उसमें जो फ्रस्ट्यूल की लार्जर वैल्यू होती है उसको हम बोलते हैं एपिथीका। अब जो ड-, ये बेसिकली फ्रस्ट्यूल है क्या और एपिथीका क्या है, ये डायटम का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें एक पार्ट होता है जिसको हम बोलते हैं एपिथीका। अभी ये इसका स्ट्रक्चर क्या है इसको यहाँ पर देख लेते हैं। कुछ इस तरह का ये डायटम का स्ट्रक्चर रहता है। इसमें, अ, ये जो लाइन रहती है सेंटर में इसको हम बोलते हैं राफे। साइड साइड में जो होती है उसको हम एपिराफे बोलते हैं, जो पतली पतली सी है इस तरह से। उसके अलावा ये जो पूरा इस तरह का स्ट्रक्चर होता है इस तरह का एंड इस तरह का, तो ये पूरा आपका रहता है फ्रस्ट्यूल। अब इसमें ये जो आपका एक साइड रहता है हाइपोथीका और एक साइड रहता है आपका एपीथीका। तो इसमें भी आपके फ्रस्ट्यूल के अंदर दो पार्ट्स होते हैं, एक हो गया एपीथीका, एक हो गया हाइपोथीका। अब फ्रस्ट्यूल के अंदर दो पार्ट्स हैं, अब इसमें भी बड़ा पार्ट क्या होता है वो होता है आपका एपीथीका। अब यहाँ पर ये जो कुछ इस तरह से लाइनें दिख रही हैं ये है आपके गर्डल बैंड्स एंड ये जो आपका आउटर लाइन होती है इसको हम बोलते हैं हाइपोवैल्व, ठीक है। तो ये कुछ डायटम का इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ये सारे नाम याद रख लीजिएगा, उसमें पूछ सकता है कि which among the following is not the part of diatom structure. तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। यहाँ पर पूछा गया है the law of space states that different segregating gene pairs behave independently due to recombination where genetic material shuffle between generations. So ये बेसिकली आपका बायोलॉजी का क्वेश्चन है, जहाँ पर जो जेनेटिक वाला पोर्शन रहता है वहाँ पर हम इसको पढ़ते हैं।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। जो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट वाला लॉ होता है वहाँ पर ये बताया जाता है कि जो अलग-अलग जीन पेयर्स होते हैं उनको सेपरेट करना, इंडिपेंडेंटली वो बिहेव करते हैं, समथिंग इस तरह का। क्वेश्चन नंबर 37 में जो ऑप्शन का इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। 38 में यहाँ पर पूछा गया है लिस्ट 1 को लिस्ट 2 से मैच करना है बेसिकली, और यहाँ पर ये आपके सामने लिस्ट 1 में कुछ आपके दिए गए हैं अल्कोहल्स के नाम, और लिस्ट 2 में बताया गया है, पूछा गया है कि किसको कौन सा वाला किससे बनता है। तो जो बियर होता है उसका फॉर्मेशन किया जाता है बार्ले माल्ट से, वाइन का फॉर्मेशन होता है ग्रेप से, ब्रांडी जो रहता है उसका फॉर्मेशन होता है शुगर कंटेनिंग फ्रूट से, और रम का फॉर्मेशन होता है मोलेसेस से। तो इसका जो करेक्ट पेयरिंग आप देख सकते हैं A two B one, C four and D three. तो ये जो आपको करेक्ट मिल रहा है ये ऑप्शन नंबर 2 में मिल रहा है, बाकी सब में इस तरह का कुछ भी नहीं है। तो आप सीधे से क्वेश्चन का आंसर मार्क कर सकते हैं ऑप्शन नंबर 2। बेसिकली ये थोड़े से आप लॉजिक के साथ करना पॉसिबल नहीं, क्योंकि इसका एग्जैक्ट आंसर आपको पता होना चाहिए, तो इस तरह से आप इसको याद रख लेंगे इसका फॉर्मेशन किसके हेल्प से हम करते हैं। ठीक है, अभी आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, और यहाँ पर पूछा गया है which of the following city in India have both state and central forensic science laboratory. तो यहाँ पर आपको बताना है इंडिया के अंदर ऐसी कौन सी सिटी है जहाँ पर स्टेट और सेंट्रल लैब दोनों ही अवेलेबल हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद एंड कोलकाता। ठीक है, जो हैदराबाद और कोलकाता है यहाँ पर स्टेट लैब और सेंट्रल लैब दोनों ही अवेलेबल हैं। तो करेक्ट आंसर है option number 4 B and E only. आगे चलते हैं और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, यहाँ पर पूछा गया है inconsistency in letter form, change in slope, tremors, use of alternate letter form normally not used by the writer are the characteristics commonly associated with which of the following. तो ये जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं कि इनकंसिस्टेंसी है लेटर फॉर्म में, चेंज है स्लोप में, ट्रिमर्स हैं, ऑल्टरनेट लेटर फॉर्म को हम यूज़ कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या हमें दिखाती हैं कि जो भी राइटिंग है वो डिस्गाइज राइटिंग है। ठीक है, अब ये जो भी टर्म मैंने बताया स्लोप क्या है, ट्रेमर्स क्या है, ये सब कुछ हम ऑलरेडी जब हमने questioned documents को पढ़ा था वहाँ पर सब कुछ हम पढ़ चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, अगर नहीं पढ़ रखा है तो ज़रूर से देख लीजिएगा, उसको देखेंगे तो आपके जितने भी क्वेश्चन डॉक्यूमेंट के क्वेश्चन होंगे वो गलत नहीं होंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये आपके टोटल 40 क्वेश्चंस को हम कवर कर चुके हैं। बाकी के जो क्वेश्चंस हैं उनको भी जल्दी ही हम कवर कर लेंगे। ठीक है, सो अभी इस वीडियो को करते हैं एंड। बाकी ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा। बाकी जो क्वेश्चंस हैं ये सारे क्वेश्चंस आपको हमारी जो वेबसाइट है वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे, सारे क्वेश्चंस हैं वहाँ पर, तो उसको जाकर वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। और ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच सके। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.